आप जरा बाहर बैठिए और आप रुकिए, कुछ बातें करनी है। डॉक्टर ने जैसे कहा तो रजनी की घबराहट थोड़ी बढ़ गई, परंतु फिर भी सामान्य होकर डॉक्टर के केबिन से बाहर निकली। वो आराम से बैठी तो पर मन कई तरह की आशंकाओं से घिर गया। वह मन ही मन ईश्वर से प्रार्थना करने लगी, हे ईश्वर, अब और परीक्षाएँ मत लेना। अब हिम्मत नहीं है और शायद मैं अब उत्तीर्ण भी ना हो पाऊँ। तो अब बस करो प्रभु, अब सब ठीक कर दो, अच्छा होने दो, तुमसे यही मेरी विनती है। रजनी, क्या सोच रही हो? पति की आवाज़ सुनकर उनकी ओर देखा तो मुरझाया चेहरा देखकर वह घबराकर उठ खड़ी हुई। क्या हुआ? डॉक्टर ने क्या कहा? रिपोर्ट नॉर्मल है ना? ये आपका चेहरा उतरा क्यों है? रजनी ने एक साथ कई सवाल पूछ लिया। परेशान मत हो, सब बताता हूँ। नहीं, जल्दी बताइए, अब मुझसे रहा नहीं जा रहा। कहीं कोई गड़बड़ है क्या? मुझे तो तभी शंका हो गई जब डॉक्टर ने आपको रोक लिया और मुझे बाहर जाने को कहा। अरे सब बताता हूँ, पहले तुम नॉर्मल तो हो। नहीं, मैं नॉर्मल हूँ, मैं ठीक हूँ, आप यह बताइए डॉक्टर ने क्या कहा? हाँ, सब बताता हूँ, पहले तुम बैठो और पानी पियो, फिर आराम से मेरी बात सुनो। पति विनय ने रजनी को वहाँ पकड़ बिठाते हुए कहा। रजनी एक घूंट पानी पीकर फिर से पूछने लगी, रजनी, डॉक्टर ने अबॉर्शन करवाने के लिए कहा है। क्या अबॉर्शन? पर क्यों? रिपोर्ट में ऐसा क्या है? नहीं नहीं, मैं अबॉर्शन नहीं कराऊंगी, चाहे कुछ भी हो जाए। पहले तुम शांति से सारी बातें सुनो। रिपोर्ट से पता चला है कि बच्चा सामान्य नहीं है, इसका ग्रोथ सही से नहीं हो रहा और आगे भी होना मुश्किल है। दिमागी तौर पर भी शायद सामान्य ना रहे। तो फिर तुम ही बताओ, ऐसे बच्चों को दुनिया में लाना ठीक है? अब चाहे जो भी हो पर मैं अबॉर्शन नहीं कराऊंगी। बोलकर रजनी जोर जोर से रोने लगी। आवाज़ डॉक्टर के कैबिन से आवाज़ सुनकर डॉक्टर कैबिन से बाहर निकले और विनय को कहा, आप घर जाकर उन्हें आराम से सारी बातें समझाइए।
रास्ते भर पति समझाता रहा, परंतु रजनी को तो कुछ सुनाई नहीं दे रही थी। उसे तो बस वो सुबह याद आ रही थी जब प्रेगनेंसी किट पर दो गुलाबी लाइनें दिखी, तब खुशी के मारे मुंह से कोई शब्द नहीं निकला, बस गुलाबी लाइन वाली किट सास और पति को दिखाई जा रही थी। हो भी क्यों नहीं, लगातार चार मिसकैरेज होने के बाद आंखें तरस गई थी ये गुलाबी लाइनें देखने के लिए। पतिदेव तो खुश हुए ही, सासू माँ तो इतनी खुश हो गई कि प्यार करने की बजाय रजनी को डांटने लगी, चुप, ज़्यादा खुश मत हो, नहीं तो कहीं हमारी ही नज़र लग जाएगी। बहू, तू आज से सारा काम बंद कर दे, जो काम होगा मैं करूँगी, जो मुझसे नहीं होगा उसके लिए मेड आएगी। जितना उत्साह रजनी को माँ बनने का था, उससे कई गुना ज़्यादा राधिका जी को दादी बनने का था। तीन बेटी के बाद एक बेटा था। सबका निर्वाह करते करते अब वो भी काफ़ी बुजुर्ग हो चली थी। कई बार मरते मरते बच गई। डॉक्टर उन्हें देखकर कहता, अम्मा, आप में जीने की इच्छा शक्ति गजब की है। इतना बीमार होकर भी आप कैसे बच जाती हैं, यह तो अब मेरी समझ के बाहर है। डॉक्टर साहब, आप नहीं समझते, भगवान से मेरी बात हो गई है। जब तक मैं अपने पोते पोतियों के मुंह ना देख लूँ तब तक मैं नहीं जाने वाली। तब डॉक्टर खुश होकर कहते, नहीं अम्मा, आप दादी ज़रूर बनेंगी। भगवान इतना दुख दिया है आपको तो यह खुशी आपसे नहीं छीन सकते। घर जाकर सब सास को यह बात पता चली तो वह बहुत उदास हो गई और बहू को समझाने लगी, पर रजनी किसी भी कीमत पर तैयार नहीं हुई। आखिर डॉक्टर के देखरेख में बच्चे के दुनिया में आने का इंतज़ार करने लगी। धीरे धीरे समय बीतने लगा और सही समय पर उसने एक बेटे को जन्म दिया। वह सामान्य बच्चे जैसा तो नहीं था, परंतु रजनी काफ़ी खुश थी। बच्चे के करीब एक साल के होने के बाद रजनी की सास भी चल बसी, परंतु जब तक रही बहू को हिम्मत देती रही, बेटा यह एक माँ की परीक्षा है, तुम कभी पीछे मत हटना, हारने की तो सोचना भी मत, जीत तुम्हारी ही होगी, मेरा आशीर्वाद है, इसे कुछ नहीं होगा, ठीक हो जाएगा। हे प्रभु, इसे मेरी भी उम्र लग जाए, सैकड़ों बार बोलती, अपना बाल नोच कर देती। रजनी बच्चे के पीछे अपने दिन दुनिया से लेकर खुद को भी भूल गई। दिन बीतने लगा। आज वह तीन साल का हो गया, पर कद काठी और दिमागी तौर पर भी अन्य बच्चों के मुकाबले कम था। वह अब तक एक शब्द भी नहीं बोलता था, पिछले सारी बातें याद कर रजनी के सब्र का बाँध टूट गया। वह भागकर तकिए में मुँह दबाकर हिचकियाँ ले लेकर रोने लगी। पता नहीं ईश्वर और कितनी परीक्षाएँ लेगा, यह कभी कुछ बोलेगा भी या नहीं, कहीं मेरी हार ना हो जाए, यही सब सोच रही थी। तभी माँ माँ की आवाज़ कानों में पड़ी। रजनी की तंद्रा भंग हुई तो सामने धूल मिट्टी में सना बच्चा खुश होकर माँ को दिखा रहा था। रजनी को अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था। तभी उसने फिर से कहा, माँ। माँ सुनकर रजनी ने कसकर सीने से लगा लिया। आँखों से झरझर आँसू बहने लगे। बच्चा अब भी मिट्टी से लगा हुआ हाथ माँ को दिखा रहा था। रजनी को याद आया, जब कभी ज़्यादा चिंतित हो जाती या मन बेचैन हो जाता तो घर के बाहर बने बगीचे में बैठकर अपना मन बहलाती। बच्चे ने जब माँ को पास नहीं देखा तो शायद बगीचे में ढूँढने गया और वहीं से मिट्टी में सनकर आ गया था, जो अब उसे दिखा रहा था। रजनी को आज खुशी का ठिकाना नहीं था। वह मन ही मन ईश्वर को धन्यवाद किया। आखिर एक माँ की जीत हुई। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी एक नई ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।